Hello friends, welcome back to the channel learn with Sandhya Shivi. Friends, पिछली वीडियो में हमने Exercise 12.1 का क्वेश्चन नंबर सिक्स किया था। आज इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर सेवन करेंगे। तो चलिए इस क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको सिंप्लीफाई करना है, आपको सम्स दे रखे हैं। तो हमारा फर्स्ट पार्ट है, देखिए ट्वेंटी फाइव इंटू टी की पावर माइनस फोर, फिर डिवाइड में फाइव की power minus three into ten into ten T की पावर माइनस एट, ये दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो इसमें हम क्या करेंगे, जो निगेटिव पावर्स हैं उसको हम पॉजिटिव पावर्स बनाएंगे, ठीक है। इसको हम exponent जो हैं उनको हम पहले पॉजिटिव बनाएंगे। तो चलिए करते हैं इसको हम। तो यहाँ पे हम सबसे पहले पॉजिटिव बना लेते हैं। अब ये देखिए, सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ कर लें। अब यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, इसको हम लोग क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव एज it is लिख लेंगे यहाँ पे। अब इसकी पावर जो है निगेटिव में है, ठीक है, निगेटिव में है तो क्या हो जाएगा, ये चला जाएगा आपका नीचे, ठीक है, नीचे चला जाएगा ये आपके टी, टी की पावर फोर हो जाएगी, ठीक है, नीचे चला जाएगा और ये टी की पावर फोर हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी, ठीक है, पॉजिटिव। फिर है उसके बाद है फाइव की पावर माइनस थ्री, तो अब यहाँ इसको जब हम पॉजिटिव बनाएंगे तो ये आपका ऊपर आ जाएगा, ठीक है, ऊपर आ जाएगा ये, तो क्या हो जाएगा ये आपका इंटू फाइव की पावर थ्री हो जाएगी, ठीक है। अब उसके बाद ये टेन है, तो टेन जहाँ है हम उसको वहीं छोड़ देंगे, ठीक है, तो ये टेन एज it is यहीं हम छोड़ देंगे। उसके बाद है टी की पावर माइनस एट, अब इसको भी हमें पॉजिटिव बनाना है, तो अब ये नीचे है तो इसको हम इन्वर्स करके ऊपर ले जाएंगे, ठीक है, तो ये ऊपर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, टेन की पावर प्लस एट हो जाएगी, ठीक है, माइनस एट से प्लस एट हो जाएगी। इतना किया हमने, ठीक है। अब हम क्या करेंगे देखिए, अब इसमें हम क्या चेंजेस करेंगे। अब इसमें ना जो इस प्राइम है, जैसे कि ये इसका काम, इसको हम और अलग तरह इसको और तोड़ के लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं देखिए, इसका जब हम प्राइम फैक्टर करें तो क्या आता है, ट्वेंटी फाइव का फाइव फाइव ज़ा, ठीक है, तो फाइव फाइव हम लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है, फाइव की पावर टू लिखेंगे यहाँ पे, ऐसे नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव की पावर टू, ठीक है, उसके बाद इंटू में ये फाइव की पावर is equal to यहाँ लगा दीजिए, फिर यहाँ पे फाइव की पावर हो जाएगी थ्री, ठीक, ये हमने इतना किया। अब क्या करेंगे अब हम, फिर यहाँ है टी की पावर एट इंटू टी की पावर एट, ठीक है। अब इसके नीचे क्या हो जाएगा, अब ये टेन की पावर क्या है आपकी, अब नीचे इस टेन का भी होगा, प्राइम फैक्टर करें तो क्या आएगा, टेन का टू फाइव जा, फिर ये फाइव से वन, तो यहाँ क्या हो जाएगा टू इंटू फाइव, ठीक। उसके बाद है आपका टी की पावर फोर, तो यहाँ पे हम लिख देंगे इंटू में टी की पावर फोर, ठीक।
अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब अब हम देखिए, अब ये किया हमने, ठीक है। अब इसमें देखिए इन दोनों की जो बेस है वो सेम है और पावर्स अलग अलग हैं, तो इनमें क्या हो जाएगा, हमारा ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा, ए की पावर एम इंटू ए की power n is equal to क्या हो जाएगा, A M plus N. Powers add हो जाती हैं, ठीक है, ये वाले फॉर्मूले में। तो इसमें हमारी पावर्स ऐड हो जाएंगी, क्या हो जाएंगी, अब ये फाइव है तो फाइव, ये two plus three, two plus three हो जाएगा, और नीचे जो डिवाइड में है वो क्या है आपका माइनस हो जाएगा, ठीक है, माइनस वन, ठीक। अब यहाँ पे जब नीचे रहता है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है आपको बता दूं मैं ये भी। अब जिसकी पावर ए की power m divided by, divide यानी नीचे में आ जाती है, तो क्या ए की power n is equal to क्या हो जाता है, इनकी जो पावर्स है वो माइनस में हो जाती हैं, ठीक है, पावर्स को हम माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो फाइव नीचे था तो इसको हमने इसमें माइनस कर दिया, फिर क्या हो जाएगा ये इंटू, अब यहाँ देखिए ये टी की पावर क्या है आपकी, टी की पावर ऊपर एट है, ठीक है, और नीचे क्या है डिवाइड में फोर, तो हमारा ये वाला फॉर्मूला लगेगा, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टी हमने इसको ले लिया और फिर ये आपका एट में से फोर माइनस हो जाएगा, ठीक है, ये किया हमने। अब नीचे करेंगे क्या आ जाएगा आपका, नीचे क्या बच रहा है आपके पास, केवल टू बच रहा है, तो इसको हम टू एज it is लिख लेंगे, ठीक। अब आगे क्या करेंगे इसमें देखिए, अब ये आपका इक्वल टू, ठीक, अब इन दोनों को प्लस कर लें, क्या आ जाएगा, फाइव की पावर फाइव आ गई और ये माइनस वन, ठीक है, ये किया हमने। उसके बाद क्या है इंटू में एट, एट, ठीक है, टी की पावर में से, अब ये टी की पावर है, अब एट में से फोर गया तो क्या बचेगा, फोर हो गया, ठीक है। अब यहीं पे हमने इसको सॉल्व कर लिया। अब यहाँ नीचे आते हैं, अब नीचे क्या है हमारे पास टू है तो टू लिखेंगे हम, फिर इसको करें तो क्या आ जाएगा देखिए, is equal to, अब फाइव में से वन गया तो फाइव की पावर फोर आ गई, फिर इंटू टी की पावर फोर और नीचे आपका है टू, ठीक है। तो अब इसको हम एक्सपेंड कर लेते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा। अब फाइव को हम फोर टाइम्स लिखेंगे, five into five into five into five, और टी की पावर फोर है तो हम एज केवल टी की पावर फोर ही लिखेंगे, ठीक, और नीचे आपका है टू, ठीक है, टू है तो यहाँ लिख लेते हैं। अब इसको करें क्या आ जाएगा आपका, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा one twenty five, one twenty five five जा सिक्स टू फाइव आ जाएगा, और ये टी की पावर फोर है और नीचे आपका है टू, आंसर आ गया आपका, ठीक है? यही आपका आंसर है। अब हम आते हैं अपने बी वाले पार्ट पे। अब इसमें देखिए, इसमें दिया है थ्री की power minus five into ten की power minus five into one twenty five, फिर फाइव की पावर माइनस सेवन डिवाइड में नीचे, फिर इंटू सिक्स की पावर माइनस थ्री। तो अब इसमें सबसे पहले हम इसको क्या कर लेंगे, पॉजिटिव बनाएँगे, ठीक है। यहाँ सिक्स की पावर ना फाइव है, मैंने थ्री लिखा है, ठीक है, सिक्स पी पावर माइनस फाइव है। तो इसको सबसे पहले हम पॉजिटिव बनाएँगे, ठीक है। तो बनाते हैं हम इसको पॉजिटिव। अब ये देखिए, ये क्या है, थ्री की पावर माइनस फाइव है, तो इसको जब हम पॉजिटिव बनाएँगे तो ये नीचे आ जाएगा आपका यहाँ पे, तो यहाँ थ्री की पावर फाइव हो जाएगी। फिर ये क्या है, टेन की पावर माइनस फाइव, अब इसको भी हम क्या करेंगे, पॉजिटिव बनाने के लिए ये आपका नीचे आ जाएगा, ठीक है, डिवाइड में, तो ये भी हो जाएगा टेन की पावर फाइव, ठीक। उसके बाद अब देखिए वन ट्वेंटी फाइव है, तो इसको हम one twenty five as it is यहाँ लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद है ये आपका नीचे देखिए फाइव की पावर माइनस सेवन है, तो इसको भी हम जब पॉजिटिव करेंगे तो ये ऊपर की तरफ आ जाएगा, ठीक है, नीचे से ऊपर चला जाएगा, तो फाइव की पावर सेवन हो जाएगी। फिर इंटू, अब ये भी है, इसको भी जब हम पॉजिटिव बनाएँगे तो ये नीचे से ऊपर चला जाएगा, तो सिक्स की पावर फाइव आ गई, ठीक है, ये हो गया आपका। अब इसमें हम क्या करेंगे, अब इसमें हम जो प्राइम फैक्टर है उनको कर लेंगे सॉल्व। ये आपका इंटू का साइन हो गया यहाँ पे, फिर यहाँ पे करें, देखिएगा ध्यान से, ठीक है। अब यहाँ देखिए फाइव का तो फाइव की पावर सेवन ही हो जाएगी इंटू, अब सिक्स का, अब सिक्स का हम कर सकते हैं, देखिए टू थ्री जा सिक्स, ठीक है, इसका प्राइम फैक्टर आ गया, तो क्या लिख देंगे हम, टू इंटू थ्री, और इसकी जो पावर्स है वो फाइव हो जाएगी दोनों में, टू की पावर फाइव, थ्री की पावर फाइव, ठीक है। अब ये है one twenty five into one twenty five का भी हम करेंगे फैक्टर, तो क्या आ जाएगा आपका फाइव, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव होता है और ट्वेंटी फाइव फाइव जब वन ट्वेंटी फाइव होता है, तो फाइव की पावर यहाँ थ्री आ जाएगी, ठीक है। ये हम ऐसे कर लिया हमने। अब नीचे देखिए थ्री की power five as it is into, अब टेन का करें तो मैंने बताया था यहीं पे साइड में आपको, ठीक है, टू को फाइव से करें तो फाइव टू जा टेन, तो ये होता है। तो यहाँ इसको हम एज it is लिख लेंगे टू इंटू फाइव, और दोनों की पावर फाइव फाइव हो जाएगी, क्योंकि टेन की पावर फाइव थी, ठीक है। ये कर लिया हमने। अब नेक्स्ट स्टेप देखिए, नेक्स्ट स्टेप में करते हैं अब हम। अब ये देखिए, अब यहाँ टू टू जो है पहले ये आपका टू, ठीक है, दोनों के जो बेस है वो सेम है, ये हमारा डिवाइड में, ये नीचे डिवाइड में है, ठीक है? तो ये क्या हो जाएगा आपके पावर्स जो है माइनस हो जाएँगी तो फाइव माइनस फाइव। फिर हम देखेंगे यहाँ पे थ्री को, अब ऊपर थ्री पॉजिटिव है, नीचे भी थ्री पॉजिटिव है, तो ये डिवाइड में तो इसकी पावर्स भी माइनस हो जाएँगी, into five minus five into, ठीक, ये किया हमने। अब क्या है आपके पास फाइव है, तो अब फाइव में भी हम ऐसे ऐसे ही करेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए सेवन है, एक यहाँ फाइव की पावर सेवन है और यहाँ फाइव की पावर थ्री है, तो इन दोनों को ऐड करेंगे और जो डिवाइड में फाइव है इसको हम इसमें माइनस कर देंगे पावर, ठीक है। पावर पे ध्यान दीजिए, फाइव ये ऊपर का जो है सेवन प्लस थ्री हो जाएगा, ये नीचे डिवाइड में है तो ये माइनस फाइव हो जाएगा, पावर को देखिए, ठीक है। अब इसको करें, नीचे क्या आएगा आपका, नीचे आपका कुछ नहीं आएगा, ठीक। अब इसको सॉल्व करते हैं। अब यहाँ टू, टू की पावर ज़ीरो आ गई, फाइव पे से फाइव गया तो इंटू, यहाँ पे थ्री की पावर भी ज़ीरो आ गई, ठीक, इंटू, अब यहाँ क्या हो जाएगा, फाइव की पावर टेन हुई माइनस फाइव। अब यहाँ करें इसकी, जब हम मैंने ये बताया था यहाँ पे ये लॉ लगता है, जहाँ ए की पावर ज़ीरो होती है वो वन के बराबर होता है, ठीक है, ये मैंने बताया। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा वन, फिर ये थ्री की पावर ज़ीरो है तो ये भी वन हो जाएगा, इंटू अब ये फाइव की पावर है तो फाइव हुआ, टेन में से फाइव गया तो फाइव, ठीक है, हमने पावर्स माइनस कर दी। आप यहाँ माइनस वाला मैंने बताया था फॉर्मूला आपको, ठीक है, ये वाला लॉ लगता है यहाँ पे। अब यहाँ कर लें तो वन का वन आ जाएगा, ठीक है। अब ये इसको हम five times, five into five into five into five into five, तो क्या करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, फाइव फाइव जे ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव फाइव जे ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ट्वेंटी फाइव फाइव जा सिक्स टू फाइव होता है, सिक्स टू फाइव से फाइव का है तो थ्री वन टू फाइव, ठीक। तो ये था हमारा आंसर। तो हमने इसका क्वेश्चन नंबर Exercise 12.1 का क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन था ये। अब हम नेक्स्ट Exercise नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।